नमस्कार, मैं हूं आपके साथ प्रेरणा शर्मा। दिल्ली में निर्भया कांड को ना तो आज तक कोई भूल पाया है और ना ही कोई भूल सकेगा। ऐसी दिल दहला देने वाली घटना जिसे भुला पाना बिल्कुल संभव नहीं है। वैसे तो ऐसी घटना देश के और भी कई राज्यों में हुई और अब ऐसी ही एक घटना Rajasthan के Alwar में हुई है। बर्बरता ऐसी थी कि इलाज करने वाले Doctors भी कांप गए। जी हाँ, 16 साल की नाबालिग मूकबधिर बच्ची के साथ गैंग रेप किया गया। शाम का समय कुछ साढ़े सात ही होगा। ये वो समय नहीं होता जब बच्चियों को डर कर घर पर बैठना होता है। ऐसा समय जब खुलेआम बच्चियां निकल सकती है, बाहर जा सकती हैं बिना किसी डर के। लेकिन ये बच्ची भी यही सोचकर निकली थी अपने मामा से मिलने। सुबह से ही जिद कर रही थी कि उसे मामा से मिलना है और शाम को जैसे तैसे रजामंदी लेकर के घर से निकली, लेकिन रास्ते में कुछ हैवानों ने उसे पकड़ लिया और लगभग साढ़े आठ, साढ़े सात के करीब उसके साथ ये बर्बरतापूर्ण हरकत हुई। जिस हालत में पुलिस ने उसे पाया वो वाकई में दिल दहला देने वाली हालत थी। सड़क पर पूरी तरह खून पड़ा था, वो बालिका पूरी तरीके से लहूलुहान थी खून में, उसके प्राइवेट पार्ट से खून बह रहा था। Doctors का कहना है कि शायद इस दुष्कर्म के बाद में उसके साथ में उसके प्राइवेट पार्ट में नुकीली चीज से वार किया गया। आप सोच भी नहीं सकते कि कैसी वो बर्बरता, हम बिल्कुल उसको बयां कर पाना बेहद ही मुश्किल है कि किस दर्द से वो बच्ची गुजरी होगी। और मूक बधिर बच्ची है तो ना चिल्ला सकी और ना कुछ कह सकी, अपना दर्द भी बयां ना कर सकी। तीन घंटे तक जयपुर के जेके लॉन अस्पताल में उसका अस्पताल ऑपरेशन चलता रहा। सात Doctors की टीम लगी रही। Doctors जो जिनके पास ऐसे केसेस आते रहते हैं, दुष्कर्म के केसेस भी या बाकी जो जख्मी लोगों के केसेस भी, लेकिन इस बर्बरतापूर्ण हरकत को देखकर और जिस तरीके का व्यवहार उस लड़की के साथ किया गया उसे देखकर Doctors के मुंह से भी बस एक ही चीज़ निकली कि जख्म तो भर जाएंगे पर आत्मा पर लगी चोट कैसे भर पाएगी। Doctors का कहना है कि वे कभी अपनी जिंदगी में भी ऐसी सर्जरी वापस नहीं करना चाहते। चिकित्सकों ने यही बात कही कि दुष्कर्म के बाद में लड़की के प्राइवेट पार्ट में नुकीली वस्तु या रोड रॉड डाली गई थी, जैसा कि दुष्कर्म निर्भया कांड में हुआ था। दरिंदों का अभी तक पता नहीं लगा है। बच्ची के साथ उसके पिता, माँ और चाचा हॉस्पिटल में है। बार बार बच्ची अपनी चाची को याद कर रही है और पूरा कुछ कह भी नहीं पा रही। जहाँ पे हमने देखा था निर्भया कम से कम ये कह पाई थी, अपने दिल की बात कह पाई थी कि मुझे जीना है, उन दुष्कर्मियों को सज़ा दिलवानी है, लेकिन ये बच्ची ना तो ये कह सकती है, बस उसकी आंखें, उसकी सूनी पड़ी आंखें जिस तरीके से रो रो कर उसका हाल बुरा है, वही बयां कर पा वही चीज़ बयां कर पा रही है कि वो आखिर किस मंजर से, किस दर्द से गुजरी होगी। अभी तक कितने ही यूनिट उसे ब्लड चढ़ चुका है। Doctors का कहना है कि यूरिनल पार्ट को पूरी तरह से बंद किया गया है। कुछ दिन पर कंप्लीट बेड रेस्ट पर रहना होगा।
पूरा जो मंजर है वो हम आपको अगर बताते हैं तो ये मंजर बयां कर पाना, वाकई में शब्दों में बयां कर पाना बेहद ही मुश्किल है। वकीलों की बात करें तो वकीलों ने भी इन मुलजिमों की पैरवी करने से साफ मना कर दिया है। हालांकि सियासी रंग इस मामले में भी चढ़ चुका है। भाजपा और कांग्रेस एक दूसरे से भिड़ रही है। भाजपा जहां कांग्रेस को घेर रही है, वहां कांग्रेस भी पलटवार करती नजर आ रही है। पर आखिर ऐसा कब तक? सवाल ये कि उस बच्ची के साथ जो हुआ, पहले भी ऐसी बहुत सी घटनाएं सामने आ चुकी है, तो सवाल ये कि इस बच्ची को भी अगर इंसाफ भी मिल जाएगा, मुलजिम पकड़े भी जाएंगे, लेकिन इस बच्ची की ज़िंदगी का क्या? और आगे ऐसी चीज़ें ना हो, इसका क्या एक हमें दी जाती है चीज़ कि कोई लड़की अपने आप को सेफ महसूस आखिर कैसे करे? साढ़े सात वो टाइम नहीं होता जब बच्चियां घर पर रहे या बच्चियों को घर में बंद कर दिया जाए। साढ़े सात इतना कोई लेट टाइमिंग नहीं जिसे हम कह सकते हैं। लेकिन समाज के लोग ये भी कहते नजर आते हैं एक तरफ कि लड़कियों की ही गलती होती है जिस तरीके से वो बाहर निकलती हैं या फिर लेट। तो जवाब यही हम चाहते हैं कि हमें भी बताइए ज़रा कि इसमें इस लड़की की क्या गलती थी। क्या ये गलती थी कि वो मूक बधिर है? क्या ये गलती थी कि वो साढ़े सात बजे अपने रिश्तेदार के यहाँ जाना चाहती थी? क्या ये गलती थी कि वो अकेले जा रही थी? सोलह साल की बच्ची के जख्म तो ज़रूर भर जाएंगे, पर उसके दिल पर लगी चोट आखिर कैसे भर पाएगी? और जो सियासतगार जो सियासत कर रहे हैं, क्या उसकी सियासत का असर सच में बच्ची पर पड़ेगा? क्या उसकी ज़िंदगी संवर पाएगी वापस, या वो पहले वाली ज़िंदगी वापस वो जी पाएगी? ये बहुत से ऐसे सवाल हैं जो इस वक्त उस बच्ची के मन में भी चल रहे होंगे। पहले ही वो मूक बधिर है और उसके बाद में जब ऐसी पीड़ा उसे सहने को मिल रही है, इसका अंदाज़ा लगा पाना भी बेहद मुश्किल है। नमस्कार।